नमस्कार दोस्तों आपका मेरी चानल DSN Tech में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है आपकी इमेज फाइल हो वर्ड फाइल हो या चाहे एकसल फाइल हो या पावर पॉइंट या कुछ और हो उसे कैसे easily PDF में convert कर सकते है जी हाँ मैं बताने वाला हूँ कैसे आप जो है इमेज को PDF में easily convert कर सकते है अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को और शूडियो को लाइक कमेंट शेयर करना मत भुलेगा तो बीना टाइम को वेस्ट किये आज की वीडियो हम शुरू कर देते तो जो आपको है जो सबसे पहले वाली स्टेप जो है उसे करनी है आपका जो फेवरेट ब्राउजर होगा उसे ओपन कर लेना है ब्राउजर ओपन हो जाने के बाद आपको यह सर्च बार है इसमें आके सर्च करना है I love PDF फिर यह सर्च हो जाने के बाद आपके सामने जो सबसे उपर और जो पहली लिंक आएगी I love PDF.com उस पर आपको क्लिक कर देना है फिर जो अपनी PDF की वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी इसमें कुछ और भी option दिये गया है मैं एक बार आपको यह explain कर देता हूँ फिर अपनी जो image है उसे PDF में हम convert करेंगे सबसे पहला option है merge PDF अगर आप दो PDF को एक साथ merge करना चाहते हो तो आपको चूज करना है पहला वाल option फिर option है split PDF अगर आपको एक PDF से दो PDF बनानी है यह मतलब उसमें से आदे पेज है उनको अलग रहा आदे पेज को अलग करना है तो आप split PDF का option चूज कर सकते हैं फिर आपकी PDF जो है उसकी size जो है PDF बनाने के बाद जो बढ़ गई है उसे आप complex कर सकते हैं इस option से अगर आपको PDF बनानी है आप sorry आपकी जो PDF है उसे वरड में बनाना है तो आपको यह option धे टेक करना है फिर option है PDF to PowerPoint अगर आपकी PDF है उससे आपको presentation बनाना है, तो आप यह option चूज कर सकते हैं, अगर आपको PDF को Excel में बनाना है, तो यह option यह रहा, फिर आपको word को PDF में बनाना है, जी हाँ, आप यह option चूज कर सकते हैं, हाला कि देखागा है कि word में यह option inbuilt है, आप जो file save करने जाते हैं, वही पर आपको export को option मिल सकता है अगर आप चाहे तो वहां से भी कर सकते हो नहीं तो वर्ट पीडियाफ ऑप्शन चूज कर सकते हो फिर आपको पीडियाफ बनाना है लेकिन पावर पॉइंट टू पीडियाफ यह ऑप्शन चूज करना पड़ेगा फिर आपको एकसल को पीडियाफ बनाना है तो यह ऑप्श के वीडियो में ये बताने वाला हूँ फिर आप चाहे तो PDF को है नंबर दे सकते हैं अगर watermark चाहते है आपको लगता है कि आपने बहुत मेनत करकी PDF बनाई है कोई उसे copy कर लेगा फिर copy करने के बाद जो है आखिर ये बनाई किसने ये issue हो सकता है तो अगर आप चाहे तो आपके नाम का या आपके जो कुछ identification है उसका watermark लागा सकते है अगर आपको लगता है कि एक्सपोर्ट हो जाने के बाद जो PDF है वो गलती से portrait mode की जगा landscape में आ गई है या लांड की जगा आगई है portrait में तो आप उसे यहाँ से edit कर सकते है मतलब rotate कर सकते है आप जो कोई website का page है फिर चाहे आपके android पे हो या pc पे तो उसे आप html की PDF पर click कर सकते है अगर आपकी PDF file मतलब अगर आपने कही से कुछ download किया है और उस पे password है तो उसे आप यहाँ से remove कर सकते है अगर आपको चाहे तो PDF की pages है उसे rearrange कर सकते है और यह option कुछ नया अगर आप चाहे तो PDF को PDF A format में convert कर सकते है कई पर होता है कि आगर आप चाहे कुछ upload करना है तो PDF file support नहीं हो रहा है तो PDF A format आप पर upload कर सकते है अगर आपकी PDF file जो है बनाते वक्त कुछ problem आ गया है error आ गया है उसके वज़े से वो open नहीं हो रही है अगर open हो रही है तो कहीं या किसी page पर जाके stop हो रही है तो आप उसे यहाँ से repair कर सकते हो तो चलिए हमारे main topic के और हमें convert करना है JPG को PDF में इसके लिए हमें यह option चूज कर लेता हो JPG to PDF यह open हो जाने के बाद हमें जो PDF बनाने के लिए जो JPG मतलब image लगने वाली है उसे हमें choose कर लेना है तो यह रहा मैं यहाँ पर एक image जो है choose कर लेता हो फिलाल तो यह जो मेरा thumbnail था पिछले वाली वीडियो का उसे choose कर लेता हो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी थोड़ा formatting का issue यह और जूम करता हूँ आप देख सकते हैं यह image जो है landscape mode में है लेकिन यह page format जो है वो portrait mode में है मतलब यह page जो है वो अभी सीधा रखा हुआ है और image जो है वो horizontal रखी हुए तो आपको करना क्या है यह setting option है इस पर click कर देना है फिर आपको यह पूछागा कि select the page orientation तो यह portrait में नहीं चाहिए image की हिसाब से चाहिए तो landscape में चूज कर लेता हूँ अगर यह रहा अगला option की page की size तो A4 पर देख सकते हैं अगर आप page की size जो है A4 रखेंगे तो image के उपर और नीचे यह white आपको line दिख रही होगी तो यह दोनों आ रहा है मतलब यह image जो है page पर पूरी तरह से landscape mode में fit नहीं हुए तो मैं यहां के setting पर जाता हूँ फिर यह page size है इसे हमें क्या करना है fit same page as image यह हो जाने के बाद आप एक बार देख सकते हो अभी जो हमारी image है वो पूरी तरह page पर आ गई है तो आप इसे easily print ले सकते हो यह हो जाने के बाद आप convert to PDF option पर click करना है फिर यह converting process जो है complete हो जाने के बाद आपकी सामने option आएगा download video करके अगर आप चाहें तो यह PDF है directly आपके google drive में save कर सकते नहीं तो आपका drop box या कही पे link कर सकते और आपको लगता है कि आपके हाथ से गलती हो गई है यह PDF का formatting गलत हो गया है तो आप यहाँ से delete कर सकते अभी download पर click करते ही यह download option आपने आप आ जाता है मैंने यह PDF जो है already download किये फिर भी आपको दिखाने के लिए मैं फिर से इसे एक बार download कर लेता हूँ यह image जो है download हो जाने के बाद आप download पर जाके check कर सकते यह रही हमारी image इसे मैं आप में open करने वाला हूँ यह two वाली अभी हमने जो है PDF की है आप देख सकते है यहाँ इसका extension जो है dot PDF लगा हुआ है मैं इसे open कर लेता हूँ अब जो भी आपका PDF reader जो आपका software है उसे open कर सकते हैं फिर हो जाने के बाद आप देख सकते हैं यह image जो है अभी वह PDF हो गई है इसको आप दिखाने के लिए मैं इधर क्लिक करता हूँ तो रोटिट कर लेते हैं यह रही वह image और इसके आगे लिखा हुआ है dot PDF बतलब आप यह image जो है PDF format हो जोगे तो इस तरह से आप जो ही अपनी इंपर्टर डॉक्यमेंट या आपको जो काम की चीज़े से उन्हें image से PDF बना सकते है अगर आप चाहे यह जो आप कर रहे हैं वह ज्यादा ही आपको लगता है कि privacy लखना चाहिए तो आप उसे simply जाके आपको उसे पासवर्ड लगाना है आपको मैंने बताया है पासवर्ड कहा लगा दे उस पर जाके आप जो है पासवर्ड लगा सकते और वह जो फाइल है उसे पूरी तरह से प्रोटेक कर सकते हैं वाशा करते हैं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और वीडियो अन तक देखने के लिए शुक्रिया और अगर आपने इस चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना मत प्लाइब